दोस्तों, Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। ये नई दुनिया की एक मतलब नई दुनिया आर्टिकल है, एक न्यूज़ पब्लिशिंग हाउस है, उसकी एक रिपोर्ट है जबलपुर इंदौर नई रेल लाइन को लेकर। तो इसमें क्या-क्या अपडेट है उसके लिए आज हम लोग बात करेंगे, क्या-क्या इसमें लिखा हुआ है। तो इसमें लिखा है जबलपुर से इंदौर तक तीन सौ बयालीस किलोमीटर लंबी नई रेल लाइन बिछाने के लिए मिले पाँच सौ चौदह दशमलव चार शून्य करोड़। मदन महल स्टेशन के काम को रफ्तार देने के लिए पंद्रह करोड़, पहली बार रेलवे बजट में मिली इतनी राशि। तो आइए देख लेते हैं क्या-क्या अपडेट है। इसमें जबलपुर से खबर आई है कि जबलपुर से इंदौर तक नई रेल लाइन के लिए आखिरकार रेलवे ने बजट स्वीकृत कर दिया। रेल लाइन का काम शुरू करने के लिए रेलवे ने पाँच सौ चौदह दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए स्वीकृत किए हैं। पिछले साल सिर्फ एक लाख रुपए ही स्वीकृत किए गए थे। वहीं मदन महल स्टेशन में चल रहे रीडेवलपमेंट कार्य को रफ्तार देने के लिए पंद्रह करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। मध्य प्रदेश में चल रही रेल परियोजनाओं को रफ्तार देने और नई रेल लाइन बिछाने के साथ स्टेशनों को विश्व स्तरीय बनाने के लिए इस बार केंद्रीय बजट में रेलवे के लिए लगभग तेरह हजार छः सौ सात करोड़ की राशि आवंटित की गई है। अकेले पश्चिम मध्य रेलवे के जबलपुर, भोपाल और कोटा मंडल की परियोजनाओं को रफ्तार देने के लिए आठ हजार आठ सौ चौहत्तर करोड़ रुपए दिए गए। मतलब देख लीजिए कितना कितना रुपए दिया जा रहा है। यह जानकारी पश्चिम मध्य रेलवे के महाप्रबंधक सुधीर गुप्ता ने शुक्रवार को प्रेस वार्ता के दौरान दी। इस दौरान अपर महाप्रबंधक शोभन चौधरी, प्रमुख मुख्य वाणिज्य प्रबंधक राजेश पाठक, प्रमुख मुख्य अभियंता ए के पांडे, वित्त सलाहकार एवं जिला मुख्य लेखा अधिकारी दीपा चावला, मंडल रेल मंडल रेल प्रबंधक जबलपुर विवेकशील, मुख्य योजना महाप्रबंधक के सचिव राहुल जयपुरियार, मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राहुल श्रीवास्तव, वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक विश्वरंजन आदि मौजूद रहे।
तो इसके साथ में देखिए एक और इसी के साथ की न्यूज़ है, रेलवे फाटक ख़त्म करने के लिए मिले अट्ठारह दशमलव सात चार करोड़। पश्चिम मध्य रेलवे को आठ हज़ार आठ सौ चौहत्तर करोड़ रुपए आवंटित किए गए। इस राशि से जबलपुर, भोपाल और कोटा मंडल के स्टेशनों के विकास और अन्य कार्य होंगे। पिछले वर्ष 2022-23 में चार हज़ार दो सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए मिले थे। इस बजट में नई रेल लाइनों के निर्माण और पुरानी रेल लाइनों को रफ्तार देने लगभग दो हज़ार चौदह करोड़ रुपए दिए। इधर दूसरी और तीसरी रेल लाइन बिछाने के लिए एक हज़ार पाँच सौ इक्कीस दशमलव तीन शून्य करोड़ मिले। वहीं रेल यातायात को सुगम बनाने और नई तकनीक का उपयोग करने और सिग्नल की संख्या बढ़ाने के लिए एक सौ चौदह दशमलव सात एक करोड़ दिए। रोड सेफ्टी वर्क यानी लेवल क्रॉसिंग के लिए अठारह दशमलव सात चार करोड़ रुपए व आर यू बी व आर ओ बी बनाने पाँच सौ चौहत्तर दशमलव शून्य तीन करोड़ रुपए मिले। तो इसी तरीके से बहुत सारी जानकारियाँ आपको इस वीडियो के माध्यम से मिली। धीरज बाजपाई के द्वारा इस आर्टिकल को लिखा गया है। इंदौर जबलपुर या कहें Jabalpur Indore नई रेल लाइन को लेकर के सबसे Latest update यही है कि 342 किलोमीटर रेल लाइन के लिए पाँच सौ चौदह दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए की स्वीकृति दी जा चुकी है। इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।